Welcome traders, एक नए शानदार और ज़बरदस्त Video में आप लोगों का स्वागत है। आज के इस Video में हम XRP की प्राइस प्रेडिक्शन और फ्यूचर की ग्रोथ के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि यार काफ़ी ऐसे ट्रेडर्स इन्वेस्टर हैं जो कि यार जानना चाह रहे थे कि XRP का आगे क्या हो सकता है, तो उसी के ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पर कंप्लीट XRP के बारे में प्रेडिक्शन हम सही साबित करेंगे, क्योंकि अभी जो पॉइंट्स सेवन ज़ीरो नाइन फाइव की जो प्राइस चल रही है ना, ये यार कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अच्छी है और 0.9% की उछाल के साथ ये स्टार्टिंग हुई है। और कहीं ना कहीं इस प्राइस पर अगर हम देखेंगे तो XRP के साथ या तो अप ट्रेंड चलेगा या फिर डाउन ट्रेंड चलेगा, और दोनों ही मोमेंट पर यार लॉस से बचने के लिए क्या करना चाहिए ये हम देखने वाले हैं। इससे पहले यार आज की जो बिग ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में बात कर लेते हैं, वो है क्रिप्टो रेगुलेशन के ऊपर। माननीय supreme court, Indian supreme court ने यहाँ पर जो गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट, उसको यार लताड़ा है और उससे पूछा है कि यार अभी तक आपने क्रिप्टो को रेगुलेट क्यों नहीं किया, या तो पूरी तरह से बैन करो या तो फिर उसे रेगुलेट करो, दोनों बीच में अधम में लटकाने से क्या मतलब है। तो इस टाइप की बातें बहुत ज़्यादा की है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने। और यार यहाँ पर सरकार को एक स्पष्ट निर्देश उन्होंने देने का प्रयास करा है कि कहीं ना कहीं इसको आप एक्शन लो, इसके विषय में सोचो, क्योंकि अभी तक यार याद हो तो इंडियन गवर्नमेंट ने करा क्या है कि केवल उस पर थर्टी परसेंट टैक्स लगा दिया है और इसके अलावा कुछ भी नहीं किया है। लेकिन यार कहीं ना कहीं इसको रेगुलेट करने की ज़रूरत है या फिर नहीं है। और ये टिप्पणी उन्होंने एक गणेश शिव कुमार करके है जो कि यार क्रिप्टो फ्रॉड के चक्कर में वो कुछ यहाँ पर किया था और उस उसके बाबत ये टिप्पणी हुई थी। तो यहाँ पर एक बिग न्यूज ये आ रही है कि सरकार को अब इस विषय में कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा और इंडिया में इसको या तो रेगुलेट करना पड़ेगा या फिर कुछ भी करना पड़ेगा। एक्शन ज़रूर यहाँ पर एक्शन की पोजीशन में माने जो सरकार है वो आने वाली है, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इनको कहा है, लताड़ा है अच्छा खासा। तो ये खबर थी जो कि यार कहीं ना कहीं क्रिप्टो मार्केट को आगे उतार चढ़ाव के दौर में देखने को मिल सकता है और इसका नतीजा होगा आने वाले समय में इसका इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। चलिए अब हम हमारी मेन खबर के तरफ आते हैं और वो है XRP coin के बारे में। आपको सबको पता है कि यार XRP ने काफ़ी जंग लड़ी है और इस जंग में वो कहीं ना कहीं बहुत सारे जो इसके ऊपर केस वेस चल रहे थे उन सबसे निपटारा इन्होंने किया है और उसके बाद ये अभी वर्तमान में काफ़ी अच्छी पोजीशन पर बनी हुई है। तो यहाँ पर आगे क्या बन सकता है इसका आंकड़ों के हिसाब से हम यहाँ पर गौर करेंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो पिछले 24 घंटे में प्राइस गिरी है, पिछले सात दिन में भी प्राइस चार परसेंट के आसपास इसकी डाउन हुई है। लेकिन पूरे महीने की बात करें तो जब से कोर्ट केस से बरी हुए थे उसके बाद से प्राइस यहाँ से सीधे यहाँ पर पहुँची है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको देखने को मिल रही है कि प्राइस सस्टेन हो गई है यहाँ पर, क्योंकि पिछले इतने दिन से यार अगर जुलाई तेरह जुलाई से ही देखें तो प्राइस सस्टेन चल रही है, ना ज़्यादा ऊपर ना ज़्यादा नीचे। हालांकि एक टाइम एट पॉइंट एटी फोर तक पहुंची थी, लेकिन फिर उसके बाद पॉइंट सेवेंटी के आसपास है और यहीं पर इसका कहीं ना कहीं सपोर्ट लेवल बन रहा है। अब यहाँ से क्या है, इन्वेस्टर सोच नहीं पा रहे कि भैया आगे इसके साथ क्या होना है। अगर महीने भर की देखें तो 49 परसेंट की ग्रोथ इसने अच्छे खासी निकाल के दी है, जो कि 60-70 परसेंट के आसपास की मानकर चल रहे थे। मैंने एक वीडियो भी बनाया था इसके ऊपर, पर ठीक है 49 की ग्रोथ इसने दी है, वो ठीक है। अब उतार चढ़ाव के इस दौर में यार इसके साथ करना क्या है, अगर आप XRP को देखोगे तो अभी यार टॉप की जो जितने भी Crypto करेंसी है उसमें काफ़ी अच्छा इसका यहाँ पर हिस्सेदारी है, बाज़ार पूंजीकरण के हिसाब से काफ़ी अच्छी है और 24 घंटे का ट्रेडिंग वॉल्यूम भी अगर इसका देखें तो वो भी काफ़ी अच्छा है, बिलियन डॉलर में दर्शाता है, जो कि 1.70 के आसपास है। तो ऐसे में यार इसके साथ आगे क्या हो सकता है और क्या नहीं, तो यहाँ पर हम कुछ निष्कर्ष पर पहुँचे हैं, उनके बारे में मैं आपको यहाँ पर डिस्कस कर दूँ। देखिए, सबसे पहला तो ये है कि अभी क्रिप्टो जो XRP है ना, Crypto करेंसी, इसमें आपको यार शॉर्ट ट्रेड से या तो बचना चाहिए, और अगर आप शॉर्ट ट्रेड लेते हैं तो फिर आपको ये देखना पड़ेगा कि छोटी-छोटी ट्रेडिंग आप ले सकते हो, उसमें आपको अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर बन सकता है। क्योंकि देखिए market up down up down up down हो रहा है और ये अपना जो पुराना सपोर्ट लेवल है, जो पुराना सपोर्ट लेवल है उसको क्रॉस करते हुए जो इसका रेजिस्टेंस लेवल बन रहा है उसी को ये सपोर्ट लेवल बना रहा है कहीं ना कहीं। और ये एक अच्छी चीज़ है, अगर यहाँ पर देखें इसको ये रेजिस्टेंस लेवल माने हम तो इसी को आगे जाके इसने सपोर्ट लेवल बनाया है पिछले सात दिनों में। अगर इसको हम सपोर्ट लेवल माने, रेजिस्टेंस लेवल माने, तो देखिए इसी के नीचे कहीं ना कहीं से सपोर्ट लेवल बनाया है। तो ये एक अच्छा संकेत है जो कि मार्केट में अगर आप इंटरडे ट्रेडिंग के हिसाब से आते हैं तो आपको इस बारीकियों को ध्यान रखते हुए जो पुराना रजिस्टेंस लेवल है उसी को आप सपोर्ट लेवल और स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और वहाँ से प्राइस से थोड़ा बहुत प्रॉफिट निकाल सकते हैं। लेकिन यार यहाँ पर मैं आपको अगर जानकारी नहीं है ना क्रिप्टो मार्केट की तो मत फंसिए यार इंट्राडे में, और शॉर्ट टर्म के हिसाब से मत फंसिए, क्योंकि XRP लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना के दे रहा है। अगर पिछले सात दिन का देखें तो नुकसान है, लेकिन एक महीने में प्रॉफिट निकाला है। और अभी जो इसके ऊपर कोर्ट केस वगैरह की जो हुई थी उसके बाद से अभी मार्केट में काफ़ी अच्छा ट्रेंड चल रहा है इस कॉइन का। तो इसका मूवमेंट अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप इन्वेस्ट करते हैं ना, एक महीने से ज़्यादा और लगभग छः महीने से कम, इस बीच का मैं टाइम पीरियड ले रहा हूँ, लॉन्ग टर्म तो बहुत बड़ा हो जाता है। तो इस बीच अगर आप थोड़ा लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन महीनों में इन्वेस्ट करते इतने महीनों के लिए, तो आपको डेफिनेटली यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। हालांकि ये मेरी पर्सनल एडवाइस है, आप अपने रिसर्च बेस पर ही इन्वेस्ट करें, ठीक है। हम आगे आपको पहले क्लियर कर दो। तो यहाँ पर ये एक चीज़ है देखने वाली जो कि यार इसका कहीं ना कहीं कायम दिखा रहा है। एक चीज़ और आप देखोगे तो जो प्राइस है ना वो पॉइंट सेवन वन के स्तर के आसपास ही कायम है, जो कि यार कहीं ना कहीं एक ट्रेंड दिखा रहा है कि एक ट्रेड लाइन को फॉलो कर रहा है। अब यहाँ पर आपको अगर थोड़ा प्रॉफिट शॉर्ट टर्म में लेना है तो देखिए सेवन सेवन जीरो से ऊपर जाती है प्राइस, तो कहीं ना कहीं ये मजबूत ट्रेंड बनता है ऊपर की तरफ, और यहाँ पर आपको आ, कुछ दिनों के लिए नुक्स फ़ायदा है ये दे सकता है। लेकिन अगर सेवन जीरो से नीचे ट्रेंड चलता है तो फिर यार इसमें थोड़ी मूवमेंट आपको लॉस की तरफ देखने को मिल सकता है। और ट्रेडिंग रेंज से बाहर निकलने का इंतज़ार करिए। अगर ये पॉइंट सेवन फिफ्टी फाइव से अप पहुंच गया तो फिर यार अप ट्रेंड चलेगा और ये कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर देकर जा सकता है। लेकिन यार सेवन जीरो से नीचे आ जाता है ये तो फिर तो यार कहीं ना कहीं इसमें लॉस भी आपको देखने को मिलेगा, जैसे पॉइंट सिक्सटी फाइव तक आ जाता है तो फिर कहीं ना कहीं इसका ये जोखिम भरा हो जाएगा और इसकी प्राइस नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इसका जो दैनिक चार्ट है इसकी तरफ अगर गौर करते हैं तो यार ये कहीं ना कहीं प्राइस 50 से नीचे XRP गिरावट की गति को संकेत यहाँ पर मिलने की चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो ये आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर जो अटकलें बन रही है उसको आपको देखना पड़ेगा, उसी से आप यार यहाँ पर आने वाले समय में दीर्घकालीन के हिसाब से इसमें प्रॉफिट निकाल सकते हैं। वही दूसरी तरफ मैं बात करूँ तो पूरा क्रिप्टो मार्केट के अगर टॉप टेन की क्रिप्टो करेंसी कैसा परफॉर्मेंस कर रही है उसी बेस पर आप XRP को भी ले सकते हैं। अगर ये टॉप टेन की क्रिप्टो करेंसी अच्छा प्रदर्शन कर रही है या इसमें कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है तो उसका इफेक्ट आपको XRP पर भी, प्राइस पर भी देखने को मिलेगा। तो इसको भी आप थोड़ा गौर करते रहिए। तो ओवरऑल अगर मैं निष्कर्ष की बात करूँ तो क्या है, तो यार XRP में हाल ही में अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड जैसा होता है ना उसके हिसाब से आप इसमें एंट्री और एग्जिट ले सकते हैं। अगर प्राइस 75 से तक छू लेती है तो प्राइस ऊपर जाएगी और अगर 65 तक जाती है तो प्राइस नीचे जाएगी। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से थोड़ा पॉइंट व्यू से सोचना पड़ेगा। शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर सोचोगे तो आपको ये जो छोटे-छोटे जो एंगल बन रहे हैं ना, कैंडल बन रहे हैं ना, इसी हिसाब से शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट करके शॉर्ट टर्म फ़ायदा ले लीजिए, तो ये आपके लिए अच्छा हो सकता है। तो ये कुछ निष्कर्ष है। I hope आपको कुछ मदद मिली होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नए वीडियो में। नमस्कार।